नमस्कार दोस्तों, फटाफट बात करेंगे कल के लिए। देखिएगा बहुत बड़ा अपडेट आ रहा है और जितने भी एनालिसिस्ट हैं वो पूरे के पूरे सेक्टर पे अपडेट दे रहे हैं, जिससे देखिएगा Reliance इंडस्ट्री पे भी देखिएगा कम से कम 10 से 15 दिन का तो प्रेशर बन सकता है। साथ ही में आगे पता चलेगा और ये आउटकम आना है दो दिन में, तो आप समझ सकते हैं ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको पता है कि पूरी तरीके से अगर इंटरनेशनल मार्केट में मानेंगे तो चाइना में देखिएगा कोविड के कारण डिमांड पे बहुत बुरा असर हुआ है और ऑलरेडी वेस्टर्न कंट्री में डिमांड कम है और अगर आप देखेंगे यूएस में भी डिमांड कम होते हुए देखने को मिल रही है। तो उसके बेसिस पे देखिएगा गोल्डमैन सैक्स का मानना क्या है, वो क्या कह रहे हैं, उन्होंने पूरी तरीके से अपनी रिपोर्ट में बताया है। जस्ट एक घंटे पहले अपडेट आई है और आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो प्रोबेबिलिटी है वो ओपेक से रिलेटेड है, जिसकी मीटिंग आपको दिसंबर के फर्स्ट वीक में होते हुए देखने को मिलेगी। और अगर आप देखेंगे तो उन्होंने ये भी कह दिया है कि आगे चल के ये पर्टिकुलर नेक्स्ट ईयर में यानी कि जनवरी के बाद से जो प्राइस हो सकते हैं ऑयल के वो 110 डॉलर पर बैरल हो सकते हैं। आप समझ सकते हैं ये कितनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है और ये दो तरीके से कैसे इंपैक्ट करेगी, एक तो शॉर्ट टर्म में और दूसरी लॉन्ग टर्म में। अब पहली तो चीज़ मैं लॉन्ग टर्म में बता देता हूं। तो आप सभी जानते हैं कि अगर 110 डॉलर तक अगर क्रूड ऑयल पहुंचता है तो वो मार्केट के लिए कहीं से भी अच्छा नहीं है, क्योंकि इस पर्टिकुलर ईयर में देखिएगा जो वित्तीय घाटा था वो तो देखने को मिला ही मिला था, लेकिन आपको पता है कि अगले बजट में निर्मला सीतारमण जी एक्सपेक्ट नहीं कर रही हैं कि क्रूड ऑयल के प्राइसेस देखिएगा 70 या 80 डॉलर पर बैरल से ऊपर रहें। अगर ऐसा हो जाता है कि 110 डॉलर रहता है या फिर 100 डॉलर भी रहता है, ट्रिपल डिजिट में भी क्रूड ऑयल रहता है, तो ये एस्टिमेशन से ज़्यादा घाटा देगा, जिसको देखिएगा टैकल करना पाना बहुत सारी कंट्रियों के लिए नॉट पॉसिबल के बराबर हो जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से लॉन्ग टर्म में सिक्स मंथ में या वन ईयर में इंपैक्ट करेगा अगर ऐसा होता है अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट. क्योंकि ओपेक अगर देखिएगा डीप कट करेगा प्रोडक्शन में तो प्राइस तो जंप होना ही होना है, इसकी एक्सपेक्टेशन आते ही देखिएगा आज प्राइस जंप देखने को मिला है। लेकिन शॉर्ट टर्म में ये देखिएगा क्या शो कर रहा है कि ओपेक प्राइस कट क्यों करेगा जब वो ऑलरेडी देखिएगा प्रोडक्शन कर चुका है, यानी कि प्रोडक्शन कट क्यों करेगा जब वो ऑलरेडी प्रोडक्शन कट कर चुका है, डीप प्रोडक्शन कट कर चुका है, तो वो अब क्यों करेगा, क्यों वो प्रोडक्शन को कट करेगा, ये बड़ा क्वेश्चन है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है जो देखिएगा 4 दिसंबर को मीटिंग होनी है। अगर आप देखेंगे ओपेक और नॉन ओपेक प्रोड्यूसर, इसमें देखिएगा रशिया भी जाएगा An influential energy alliances known as OPEC plus will convene in Vienna Austria on December देखिएगा four to decide on the next phase of production policy. अब आप समझिए यहाँ पे अगर डीप कट का सिग्नल मिला है तो इसका मतलब डिमांड चाइना से नहीं आ रही है और अभी एक्सपेक्टेशन भी नहीं है कि यहाँ पे चाइना से डिमांड कब आएगी, क्योंकि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया है कि अभी भी हम जीरो कोविड पॉलिसी पे बिल्कुल कायम हैं और जब तक देखिएगा हमें नहीं लगता तब तक हम ईज नहीं देंगे। तो आपको पता है कि अगर ऐसा है कि डीप कट इसलिए होने वाला है क्योंकि डिमांड नहीं आ रही है, तो इसका मतलब है कि ऑयल के प्राइस पहले डाउन जाएंगे और फिर अप जाएंगे। तो डाउन ट्रेंड में तो ऑलरेडी देखने को मिल रहे हैं और डीप कट होने वाला है देखिएगा आपको जब भी फैसला आएगा उसके देखिएगा 10-15 दिन बाद। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि अगले दो जो हफ्ते हैं उसमें Reliance स्टॉक के लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि लगातार देखिएगा अगर क्रूड ऑयल का अगर आप प्राइस देखेंगे तो लगातार देखिएगा 15-20 दिन से कम है, तो इसका मतलब उनके मार्जिन, उनके इबिटा पे बहुत निगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जेफ क्योरी क्या कहते हैं, global head of commodities at global देखिएगा Goldman Sachs said Tuesday that the medium term oil outlook for 2023 was very positive and the bank plan to stick to our guns with 110 dollar per barrel. तो आप समझ सकते हैं कि अगर इस तरीके का प्लान बना के चल रहे हैं तो ये कहीं से भी अच्छा नहीं है। और आप देखेंगे अभी भी बहुत सारी अनसर्टेनिटी है, क्योंकि नॉर्थ कोरिया का एंगल भी अभी सर्टेन नहीं है, तो आप समझ सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे जो पावरफुल प्रोड्यूसर हैं अगर वो डिमांड को देखिएगा कम देख रहे हैं, फोरकास्ट कर रहे हैं आने वाले 1-2 महीने, 3 महीने, 5 महीने, तो वो अगर देखिएगा कम करेंगे प्रोडक्शन को, तो आप समझ लीजिए कि देखिएगा शॉर्ट टर्म में डिमांड ना होने के कारण एक तो असर पड़ेगा विंडफॉल टैक्स का, और देखिएगा ऑलरेडी देखिएगा एबिटा और मार्जिन ड्रॉप हुए थे इस बार। अगर आपने किसी भी ऑयल कंपनी का अगर आपने बैलेंस शीट पढ़ा होगा, और इस वाले क्वार्टर में तो और भी ज़्यादा खराब हो गया, और दिसंबर के एंड तक देखिएगा रिजल्ट आना शुरू हो जाएंगे। तो इससे सीधा सीधा सेटबैक है ऑयल कंपनीज के लिए, क्योंकि एक तो रिसेशन का फियर है, दूसरा चाइना का फियर है, और तीसरा जो बचा रहता है वो आ जाता है ओपेक या ओपेक के अलायंस के थ्रू। तो कहीं से भी देखिएगा इस समय जो अच्छी खबर है वो ऑयल कंपनीज के लिए आ नहीं रही है ग्लोबल मार्केट से। और ये अपडेट देखिएगा ये शो कर रहा है कि कहीं ना कहीं देखिएगा क्रूड ऑयल का प्राइस फॉल होगा, और फॉल होगा तो ये सीधा जितनी भी कंपनीज है अगर आप देखेंगे, जितनी भी देखिएगा ऑयल कंपनीज उनके लिए अच्छा नहीं है। अगर आप देखेंगे आज भी चाइना का कोविड देखिएगा लेकर बहुत लोग परेशान हैं और 3% के तक के देखिएगा प्राइस डाउन हुए ऑयल में। तो आप समझ सकते हैं डिमांड बहुत बड़ी चाइना से आती है। अगर चाइना की प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होगी तो आप समझ सकते हैं कि पूरी की पूरी देखिएगा ऑयल सेक्टर के लिए अच्छी चीज़ नहीं होगी।
और अब देखिएगा एक्सपोर्ट भी कम हो सकता है रशिया का, क्योंकि जी सेवन प्राइस कैप की भी बात कर रहा है। अब प्राइस कैप भी आ जाएगा तो ऑलरेडी देखिएगा बहुत सारा ऑयल के प्राइस कम हो जाएंगे। तो ऑयल के प्राइस अगर कम हो जाते हैं तो ये पूरे के पूरे देखिएगा ऑयल सेक्टर के लिए अच्छी चीज़ नहीं है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और Reliance में अगर गिरावट होती है, जो कि आपने देखिएगा काफ़ी अच्छे हाई पर बैठा हुआ है, Reliance में प्रेशर आता है तो निफ्टी में अपने आप प्रेशर आएगा, निफ्टी में गिरावट होगी। तो कल अगर Reliance गिरता है, Reliance में प्रेशर आता है एक परसेंट डेढ़ परसेंट का, तो निफ्टी में भी देखिएगा प्रेशर आपको देखने को मिलेगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.